Hello friends, Shivangi's kitchen New में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ काले चने और आलू से बनने वाली एक नई रेसिपी। जी हाँ, आपने छोले और चाट तो कई बार खाया होगा काले चने का, लेकिन आज ये नई रेसिपी है। और इसके लिए सबसे पहले हम कद्दूकस कर लेंगे आलू को, दो उबले हुए आलू को, और आलू ये एकदम से ठंडे हैं तो ये देखिए। और अब हम इसमें मिला लेंगे चने की दाल, ये पीस रखी है हमने, तो ये ना बेसन है और ना साबुत चना है, तो ये दरदरा पिसा हुआ है, मोटा पिसा हुआ है, तो इसी से हमारी टिक्की में करारापन, क्रंचपन आ, क्रंची बन जाएँगी। तो ये देखिए, और अब हम इसमें मिला लेंगे चिली फ्लेक्स और बाकी के जो मसाले होते हैं, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, गरम मसाला, और इन सब चीज़ों को हम मिला लेंगे जैसे कि आटे का डो बनाते हैं। लेकिन ध्यान रखना है इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। तो ये डो बन के तैयार हो गया है। और अब दूसरी साइड मैंने चूल्हे पे रख लिया है कढ़ाई को, और तेल कम ही लेना है। जो टिक्की बनाते हैं उनके पास तो टिक्की बनाने वाला तवा होता है, तो वो मेरे पास था नहीं, तो मैं कढ़ाई में बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम रखा है मीडियम, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना इसको, क्योंकि हाई फ्लेम पे टिक्की बाहर से तो जल्दी जल जाएगी और अंदर से कच्ची ही रहेगी। तो इसको हमें मीडियम फ्लेम पे छः सात मिनट तक पकाना है, जब तक ये क्रंची ना बन जाए। तो ये देखिए, और बहुत ही आसान है, बहुत ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लगते हैं, मार्केट से कुछ एक्स्ट्रा ख़रीदने की ज़रूरत भी नहीं होती है, क्योंकि काला काला चना तो सभी के घरों में होता है और मोस्टली। तो ये देखिए, और इसको आप चाय के साथ ले सकते हैं या इसमें चटनी वगैरह मिक्स करके दही वगैरह, तो इसको चाट जैसा भी बना सकते हैं। अगर आप बर्गर बना रहे हैं तो इसके लिए भी उसको इस टिक्की को यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान और बिल्कुल क्रंची होगी, करारी होगी, जैसे कि बाकी की टिक्कियाँ होती हैं। और ये देखिए, इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और खाने में भी, स्वाद में भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं, क्योंकि चना है तो चने में बेसन का जैसा स्वाद भी होता है और करारापन उसमें मोटा है पिसा हुआ तो उससे आ जाएगा। तो ये देखिए, इसी तरीके से हम बाकी की टिक्की भी बना लेंगे। और ये बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है, बच्चे बड़े आराम से खा लेते हैं, छोटे बच्चे जो मोस्टली ज़्यादा होते हैं दो तीन साल के लगाइए। और इसी तरीके से हम बाकी की चना है तो वो अच्छा होता है, मतलब हेल्दी होता है। ग्रोइंग एज में तो आलू भी बच्चों के लिए चाहिए है, तो अनहेल्दी फूड भी नहीं है, आप जब चाहें तब बना सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे टिक्की बना लेंगे। और I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है तो वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.